11 अगस्त को भाई बेहन के प्यार के प्रतीक का पर्व रक्षा बंधन मना जाएगा बाजारों में रंग बिरंगी राखियां सजी हुई हैं बेहने अपने भाईों के लिए प्यार का धागा यानि की राखी खरीदते नजर आ रही हैं लेकिन जो बेहने अपने भाईों से दू हैं वो डाग के जरिये अपने भाईों को राखी भेज रही हैं ताकि रक्षा बंधन वाले दिन भाई अपनी कलाई पर रक्षा सूत्र बांद सके इसी कड़ी में अब प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी की पाकिसानी बेहन ने रक्षा बंधन पर उनकी लिए राखी भेजी है जो उन्होंने अपने हातों से तयार की है पाकिसान मोल की कबर मौसिन शेक हर सार प्रधानमंत्री मोदी के लिए राखी भेजती है इस बार भी उन्होंने राखी के साथ एक चिठ्थी भेजी है जिसमें बेहन ने प्यम मोदी की लंबी उम्र की कामना करते हुए उनके आगे भी प्रधानमंत्री बनने की शोकामनाय द पीम मोधी को लिखे अपने पत्र में कमर महसिन ने उमीद जिताई कि इस बार पीम मोधी से मुलाकात हो ही जाएगी इसके लिए उन्होंने पूरी तैयारी भी कर ली है उन्होंने कहा कि मैंने रेशमी रीबन के साथ कढ़ाई डिजाइन का इस्तिमाल करते हुए यह राखी ख प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी के लिए राखी भेजती हैं और साथ में ये भी बताते हैं कि आखिर इन दोनों की मुलाकात कहा होई थी कमर महसिन शेख पाकिस्तान की रहने वाली हैं लेकिन उनकी शादी भारत में हुई है महसिन शेख 24 से 25 सालों से प्रधान मंत्री मोध शीटी को राकी बांदती या फिर भेजती कहा जाता है कि जब प्यम मोधी आरीसस कारेक करता थे तभी से वो उन्हें जानती है और उन्हें राखी भेज रही हैं। उन्होंने पिछले साल भी राखी और पत्र भेजा था। मेडिया रपोर्ट्स के मताबिक पाकिसान की रहने वाली कमर मौसन पहली बार साल 1980 में भारत आये दी। इसके बाद उनकी शादी भारत में ही मौसन शेक के साथ तैह हो गई और उसके बाद वो हिंदुस्तान में ही रहने लगी। बताया जाता है कि उनकी मुलाकात गुजराब की ततकालीन राजजिपाल डॉक्टर स्वरूप सिंग सी हुई और उनका कहना है कि वो उन्हें बेटी मानते थे। उन्होंने बताया था कि एक बार जब वो पाकिसान जा रही थी तो स्वरूप सिंग मुझे एरपूर्ट छोड़ने आये थे। इसी दुरान उनके साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी थे। इसी दुरान स्वरूप सिंग ने बता कि कमर शेक उनकी बेटी है तबी से पीए मोदी ने उन्हें अपनी बेहन की रूप में स्वेकार कर लिया। इसके बाद से कमर महसित रक्षा बंधन पर मोदी को राखी बांधती आ रही है। आपको बता दे, 1993 से राखी बांधने का ये सिलसला आज भी चारी है। इस खबर में फिलाल इतना ही, तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें वन इंडिया हिंदी के साथ।